अस्सलाम वालेकुम। आज मैं शेयर करने वाली हूँ समर सीज़न के जो कच्चे कच्चे आम हैं उसका कद्दूकस किया हुआ एक बहुत अच्छा सा पिकल मतलब अचार, बहुत टेस्टी एंड बहुत ही यम्मी बन के ये तैयार होता है। चटपटा खट्टा सा अचार जो कि दाल चावल रोटी के साथ आप सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे 1 केजी मैंने कच्चा आम लिया है, जो हरी हरी छिलके वाला आम होता है, जो मार्केट में ईज़िली अवेलेबल होता है। उसको मैंने ला के इसको अच्छे से इसकी ऊपर की पीलिंग निकाल ली, पूरा छिलका अच्छे से उतार लिया है। और बस इसको धोना बिल्कुल भी नहीं है, पानी इसमें बिल्कुल नहीं लगना चाहिए क्योंकि मैं अचार वाला बना रही हूँ कद्दूकस किया हुआ, तो पानी इसमें एकदम भी ज़रूरत नहीं। और बस इसी तरीके से यहाँ पे मैंने यहाँ पे घुसल ले लिया है और उसकी मदद से इसको इस तरीके से रेसे की तरह इसको आप देख पा रहे हैं जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, बस उसी तरीके से आपका भी होना चाहिए। लंबे लंबे रेसे की तरह ये निकलना चाहिए, तब जाके ये पूरा अच्छे से हो पाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे आम को कद्दूकस कर लिया है, आप देख पा रहे होंगे ऐसे लंबी लंबी लेयर्स में करनी है इसको। और बस यहाँ पे इसको बड़े से एक बर्तन में इसको अच्छे से निकाल लेना है। और यहाँ पे 2 टेबल स्पून मैंने हल्दी पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर डालने के बाद यहाँ पे नमक यूज़ नहीं करना है। बहुत लोग यहाँ पे हल्दी और नमक दोनों का मिक्सचर मिला के इसका मॉइस्चर सुखा लेते हैं, लेकिन नहीं, नमक जो है अपना मॉइस्चर खुद छोड़ती है, तो नमक इसमें यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। यहाँ पे सिर्फ हल्दी डालना है और इसको अच्छे से मिला लेना है चारों तरफ कि हल्दी यहाँ पे सारे आम में अच्छे से लग जाए। और इसको धूप में कम से कम 1 से 2 दिन के लिए आपको दिखाना है ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो पूरा सूख जाए अच्छी तरीके से। तो देखिए धूप में मैंने दिखा लिया है तकरीबन 2 दिन पूरा, आप देख पा रहे होंगे सूख गया है एकदम, एक ज़रा सा भी इसमें पानी आपको नहीं दिख रहा है। तो चलिए इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाला यहाँ पे मैंने सरसों लिया है, 2 टेबल स्पून सरसों लिया है मैंने यहाँ पे। और यहाँ पे कुछ और मसाले हैं, जैसे कि मैंने 2 टेबल स्पून यहाँ पे मेथी दाना लिया है और 1 टेबल स्पून सौंफ लिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने काला मंगरेला लिया है, 1.5 टीस्पून मैंने अजवाइन ली है। तो इन सारे मसालों को मुझे भून लेना है। तो सबसे पहले जो भुनना है वो है मुझे सरसों। और सरसों को यहाँ पे देखिए काला सरसों यूज़ करना है, बहुत लोग पीली सरसों यूज़ करते हैं, तो पीली सरसों काइंडली नहीं यूज़ करें क्योंकि उसका टेस्ट और इसके टेस्ट में बहुत फ़र्क होता है। तो बस हाफ यहाँ पे मुझे रोस्ट करना है, इसको थोड़ा सा भुनना है और भून के इसके ऊपर के काले छिलके निकाल लेने हैं। और यहाँ पे देखिए पहले मेथी दाना यूज़ करना है, यहाँ पे सबसे पहले मेथी दाना भुनना है और यहाँ पे सौंफ को भुनना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मेथी दाना और सौंफ जो है 2 से 3 मिनट के लिए इसको हल्का गोल्डन ब्राउन कर लेना है। उसके बाद मुझे बाकी के मसाले इसमें ऐड करने, क्योंकि मेथी दाना और सौंफ का कलर जब चेंज हो जाए तब इसमें अजवाइन और मंगरेला अच्छे से डाल के यहाँ पे बस 2 मिनट के लिए इसी तरीके से इसको अच्छे से भून लेना है, क्योंकि मंगरेला और अजवाइन जो है वो ज़्यादा भुनना नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा उसको रोस्ट करना है। अब देखिए सारे मसाले अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं और बहुत अच्छी सी सोंधी स्मेल भी आ रही है। तो इसको मुझे अब निकाल लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे सरसों के दाने जो मैंने सील में पीसने हैं, इसको हल्का सा दरदरा करना है और इसकी काली छिलकी जो ऊपर की है उसको पूरा अच्छे से निकाल लेना है आपको बर्तन से इसको झाड़ कर।
तो देखिए यहाँ पे पूरा निकाल लिया है, पीली सरसों पूरी पीली दिख रही है, कालापन इसका पूरा निकाल लिया था और सारे मसाले अच्छे से मैंने गुड़ा कर लिया है। अब चलिए यहाँ पे एक पतीली में यहाँ पे मैंने यहाँ आम निकाल लिया है, जो आम सुखा लिया था मैंने, आम को इसमें पलट लेना है। और यहाँ पे जो मसाले हैं ये सारे मसाले जो गुड़े मैंने पीस के रखे हुए हैं, सारे मसालों को इसमें शामिल कर देना है। और सरसों का जो पाउडर मैंने बनाया था उसको भी इसमें शामिल कर दिया है। देखिए सरसों का काला बिल्कुल नहीं आना चाहिए। और यहाँ पे 1.5 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है मैंने। 1.5 टीस्पून यहाँ पे नमक यूज़ करना है। एंड यहाँ पे फॉर्च्यून का मैंने सरसों ऑयल लिया है। हल्दी मैंने यूज़ नहीं किया है क्योंकि हल्दी मैंने ऑलरेडी उस टाइम डाला हुआ था, तो हल्दी मेरा इसमें काफ़ी डल चुका है। तो बस यहाँ पे 1.5 टीस्पून यहाँ पे मैंने अभी सरसों ऑयल ऐड किया है। सरसों ऑयल को बाद में भी ऐड करना है, तो बस थोड़ा सा सरसों ऑयल ऐड करके बस मसाले जो है सारे आम के ये लच्छियों में अच्छे से मिला लेने हैं अच्छी तरीके से। जिस तरीके से देख पा रहे हैं हम मिला रहे हैं उसी तरीके से आपको भी मिक्स करना है। अब यहाँ पे आप सरसों ऑयल थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। उसके बाद फिर इसको मिक्स करना है, थोड़ा थोड़ा ऑयल ऐड करके इसको बस मिक्स करना है अच्छे से। और आपको इसको टेस्ट कर लेना है कि नमक और इसकी मिर्च जो है बराबर सही से हुई है या नहीं हुई, यहाँ पे आपको टेस्ट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे इसको मैंने एक शीशे के जार में अच्छे से पलट लिया है, पूरे अचार को इसमें डाल दिया है। पूरा अच्छा सा मेरा हो चुका है अचार। अब इसमें सरसों ऑयल आप चाहे तो जितना ऐड कर सकते, पूरे अचार जो है ऑयल में अच्छे से डुबो जाना चाहिए, तभी जो इसी ऑयल में जो है ना ये अचार गल के तैयार होता है। बस इसको डाल के चम्मच की उल्टी तरह से इसको अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है ऊपर नीचे, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आप देख पा रहे होंगे। इसी तरीके से ऑयल डाल के सरसों को अच्छे से मिला लेना है पूरे आम के पिकल्स को। तो देखिए अच्छे से मिला लिया है। फिर से मैंने और इसमें ऑयल डाला है, तो तकरीबन यहाँ पे मैंने 250 सरसों ऑयल डाल दिया है, 250 ग्राम। आप देख पा रहे हैं पूरे ऑयल में अच्छे से ये भिगो चुका है और ऊपर उसकी लेयर में जब तक ऑयल ना आए तब तक आप समझ ले इसमें ऑयल की ज़रूरत है। तो मैं अच्छे से मिला लिया है मैंने। अब इसको एक दिन के बाद अगर आपको लगे कि ऑयल इसमें कम है तो आप फिर से इसमें ऑयल ऐड कर सकते हैं। अभी यहाँ पे इतना काफ़ी ऑयल है, आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। आप देखिए पूरा ऑयल अच्छे से डूब चुका है। अब बस यहाँ पे थोड़ा ऑयल और डाल दे रही हूँ, मुझे कम लग रहा है क्योंकि सारा आम जो है ऑयल के अंदर अच्छे से ऑब्ज़र्व होना चाहिए तभी आम जो ये गलेगा। अब यहाँ पे एक कॉटन का कपड़ा लेना है थोड़ा सा झिल्ली वाला, और बस इसको अच्छे से बांध देना है। और आपको कम से कम 15 से 20 दिन तक इसको कड़ी धूप दिखानी है ताकि जो है गल के अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और खाने में बहुत ही टेस्टी लगे। तो बस इसी तरीके से इसको देखिए धूप में आपको रख देना है 15 से 20 दिन तक। जितना धूप लगेगा उतना ज़्यादा ये गल के टेस्टी एंड लाजवाब तैयार होगा। तो आज का मैंने ये समर स्पेशल मैंगो का जो मैंने Lachcha dar Achaar बनाना बताया है, जो बहुत ही टेस्टी एंड बहुत ही चटपटा सा तैयार होता है बन के। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो कमेंट में मुझे बताइए, और वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और फीडबैक देना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।